दोस्तों, जो आज का Business Idea है उसका फ्यूचर काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग का Business काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ होने वाला है फ्यूचर में, क्योंकि टेस्ला वगैरह गाड़ियाँ या सुजुकी की बात करें तो इलेक्ट्रिक व्हीकल निकाल रही हैं और पेट्रोल और डीजल की प्रोडक्शन भी अभी फ्यूचर में कम होने वाली है और इलेक्ट्रिक की बढ़ने वाली है। तो उसी दौरान जो चार्जिंग के पॉइंट है, मतलब जैसे हम पेट्रोल पंप वगैरह हैं वैसे ही चार्जिंग स्टेशन बनाए जाएंगे, तो उसी का Business एक समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और आज उसी पे हमारा वीडियो है। उसमें मैं आपको बताऊंगा कितनी स्पेस चाहिए, कैसे कैसे आप स्टार्ट कर सकते हो और क्या-क्या चीज़ें इसके लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करें अगर हम जगह की, एरिया इसके लिए कुछ ज़्यादा नहीं चाहिए, पाँच से छः मरला एरिया इसके लिए चाहिए। हज़ार स्क्वायर फीट भी होगा तो आपके लिए काफ़ी है वो, उसमें आपका सेटअप हो जाएगा। क्योंकि हम बसेस वगैरह चार्जिंग की बात नहीं कर रहे हैं, मतलब हमारा जो रहेगा वो रहेगा मिनीज़ की तक, मतलब थ्री टायर हो गया, टू व्हीलर हो गया और हमारे फोर व्हीलर कार्स हो गई, बस यहाँ तक। और इसका Business डिपेंड है आपको किस, मतलब कितने में करना है। मिनिमम इसका खर्चा दस लाख रुपए में स्टार्ट हो जाएगा। अगर मैं आपको एग्जांपल के तौर पे बताऊं, अगर हम एक फास्ट चार्जिंग का लगाएं फिफ्टी के बी वाट पर आवर का और दो स्लो चार्जिंग का, बारह D C zero zero two पंद्रह के बी वाट, बारह A C zero zero one दस के बी वाट, ये आपको इंडिया मार्ट से सब मिल जाएगा। मैं उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इंडिया मार्ट का, जहां से ये सब जो मशीन्स इसकी रहती हैं चार्जिंग का वो हो जाता है। तो मतलब टोटल अगर बात करें हम दस से पंद्रह लाख रुपए हमारी इन्वेस्टमेंट आती है इसमें, और ये फ्यूचर काफ़ी ज़्यादा है। और ये नहीं है कि एकदम से कोई बड़ा आप स्टार्ट कर सकते हो, छोटे पैमाने पे आप इसको स्टार्ट करो, क्योंकि इसका जो Business अभी धीरे धीरे ग्रो हो रहा है। जैसे ही मतलब कुछ टाइम बाद, दो तीन साल बाद इसका Business उठेगा और तब आपके पास चांसेस होगा ग्रो करने का, क्योंकि आपने अभी से उसको स्टार्ट किया है। अभी हम छोटे पैमाने से स्टार्ट करेंगे, एक फास्ट चार्जिंग का लगाएंगे, दो अगर हम स्लो का लगाते हैं तो भी उसमें अच्छा प्रॉफिट हो सकता है हमें। क्योंकि देखो क्या है, अगर हम मतलब दो से तीन रुपये पर के बी वाट पे हम प्रॉफिट रखें, क्योंकि अगर किसी गवर्नमेंट से बिजली ले रहे हैं या प्राइवेट एजेंसी से बिजली ले रहे हैं तो दो से तीन रुपये हमें उसमें बच सकता है। अगर दिन में दो हज़ार के बी वाट भी होता है तो आपका चार हज़ार रुपया डेली का हो गया। वैसे अगर हम उसको पर ईयर में करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा आपका प्रॉफिटेबल इसमें है, क्योंकि इसके Business का इतना आइडिया नहीं है लोगों को, अभी ज़्यादा आपने चार्जिंग पॉइंट देखे भी नहीं होंगे। तो जैसे अभी पेट्रोल पंप वगैरह का काम है, काफ़ी ज़्यादा मुनाफा होता है, वैसे ही आगे EV charging का प्रोडक्शन अच्छा हो सकता है। तो अभी से अगर आप ये स्टार्ट करते हो पब्लिक चार्जिंग स्टेशन और छोटे पैमाने पे करते हो, दस से बारह लाख रुपए आपका आएगा और आपकी काफ़ी ज़्यादा मुनाफा उसमें हो सकता है। तो गाइज़ ये था छोटा सा वीडियो हमारा, जो एक Business Idea है, जो मतलब आप लोग स्टार्ट कर सकते हो। ऐसे ही Business Idea डेली आएंगे और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you guys.